दोस्तों नमस्कार राम राम जी सलाम सस्रिय अगाल जी दोस्तों देखो रात इसकी गद्धी बिल्गुल सेटिंग करने के बाद मैं गद्धी कभी की ओरिजिनल है जो निच्छे पन्नी लगी हुई थी वो भी करीब जो है इस 92 मोडल की इसके साथ ही पन्नी निकलिए उसके म पुरुस्तर गड़के टायर दोस्तों बहुत हैं बहुत बढ़िया चलेंगे कोई दिक्कत नहीं है ट्यक्टर में देखो कहीं कोई लिकेजिनी है बहुत बढ़िया बजए पिच्छे की छोटी सी सी लिक है जहां पीटियो साफ्ट लगती है उसे भी कर देंगे बाकी यह बिलकुल बढ़िया हो गया है चकाचक सीट थोड़ी धिली हो रही थी दोस्तों इसकी अब इस पर जो है नए जो कवर अगर मिलेंगे तो पिछले वाली सीट बनवा देंगे इसके रिन पर भी तीन-तीन कवर लग रहे हैं जहाड का दुबारे लगा दिया बढ़िया तरह स यहां से किन फुटीनगे यहां से वालकुल देंगे यहाल यलो वाला निच्चे फिर इस टंकी के पानी से नहीं लाएंगे अराम से यह नहीं नेतिकल तो यहां सफ़ाई करेंगे बशडा इदर बांद लिया वहां अंदर पानी चला जाता है तो भूसा भी खराब होने का इधर कई समान ऐसे रखे हैं तो बश्रा इधर मान लिया आए रहा है निच्चा तो यहां पूरे में इसे दो के दिवारुवार सारा फिट कर देंगे खोर वोर अब एक पर चारा काट लेते हैं और इसके बाद में मीरा जो मूह है ऐसा हूर है है तो दोस्ते यह है जी तो यह काम डेली करना पड़ता है हमें तो इसी से हमारा बहुत बढ़ यो पसिंदा निकल जाता है कपड़े बीग जलते हैं जंगल का अलग है जिस दिन बाहर जाते हैं लिए उस दिन बाहर का का अलग है piel थिख अधि दोसें बाद लेते हैं जो साफ है वह ना जब नखते हैं तो अभी जखम, अभी थोड़ा जखम है, यह देखो, यह देखो अभी जखम है बीच में, तो दोस्तों अंदर तक कटगीती, ज्यादा गहरी उंगली, तो यह छिलका भी टाइट होने में टाइम लगेगा, तो फिर मैं इसे इस पैसे, ऐसे गोमा गोमा के, इस पर चड़ा देत कुछ भाई अपने मिलने वाले आ रहे थे जी, हां गणना, 016 का खेट देखना आये थे, दोस्तों यह वाला, तो दोस्तों वह आगे चले गए हैं, थोड़ा सूपर नेफिर का बीजी भी लेके जाएंगे, और दोस्तों आज हमें कटिंग भी कराना था, बीदी आने वाली हैं, तो दोस्तों पिछे सा आगी है, सुझी भी चल पड़े हैं, जी राम राम जी, तो दोस्तों देखो ने पिर ले गया, भी आना जो है, मार्च में ने लेगे, लेट कर दिया, तो इसलिए दोस्तों मैंने थोड़ा जादी दे दिया है, भी आगू, तो ठीक है जी, जो दोस्तों बाबा सामने लगे हुए हैं, अब चलते हैं घर पटा पट, अंदर जो है सेर का भी परकोफ है, दोस्तों नमस्कार ये देखें जी, दीदी आई हुई है, कल शाम जो ते बबलु भाई लिया आए थे, क्योंगी दोस्तों मैं घर में काम में लगा हुआ तर मम्मी जी अब ठीक हैं, देखें, मम्मी जी और डोली दी बैठी हैं जी, तो दोस्तों रक्षाबंदन है जी आज, तो उसका पूरे बच्चे भी और भुवा भी सब मिलके, बड़ाई अच्छा त्योहर मना रहे हैं जी, और दोस्तों अभी जो है मैं सी कुनी जोड़ रहे हैं, जुड़ा हुआ है उसे फटाः लेका चलते हैं, क्योंकि दोस्तों जब मम्मी के कुछ हो जाता है तो थोड़ा सा मेरा काम बड़ ज़ cesp Auto MPay कूल दो तो दोस्तों यही है कि अब जो है टेक्टर को लेकर चलेंगे बबलुभाई जो है सुबह सुबह खेत में निकल गए हैं बाबा भी आये ते चाइपी के गए हैं वो भी खेत में चले गए हैं थोड़े पैसे लेगी हैं क्यों दोस्तों डेली खर्चा है पापा जी और मम्मी जी नास्ता कर रहे हैं आप भी नास्ता कर लें तो दोस्तों अब जो है फटा फट चलते हैं और आज भी आप देखो हमारी जो काली गाए हैं आज भी ऐसी लगती है देखने में जैसे यह आज भी दूद देती हो तो दोस्तों हमारे पूरे घेर में जो सबसे इंपोर्टे चीज है वो हमारे से भी पहला हमारी काली कपिला गाएं है जो कि बहुत-बहुत मतलब अब देखो भी इसके बाल फिर से जमीन पर अड़ने लगे तो जब यह जादे लंबे हो जाते हैं दोस्तों यह काटने पड़ते हैं हमें पता नहीं हमने जब से इसने जनम लिया पता न पता हुआ साब पानी तो क्योंकि दोस्तों काली कपिला गाएं के बारे में जिन भाईयों कुछ जानकारी हैं उन्हों तो कुछ बता नहीं नहीं और जिने कम पता है वो इसके बारे में पता करने की कोशिश करें कि काली कपिला गाएं को या श्वेत कपिला को या श्मान है गाएंवे सब्स dif disrespectful कुमानना गया है वह हमारा हुम हिंदु धर्म में हैं और हमारी सारी माझनेताइं गाएंँ से जुड़ी हूए है तो दोस्तों फिर भी यह किसी भी चीज का अगर आप रद्दर भी ना करो या उस चीज को माननो भी ना तो दोस्तो उसका निरादर भी नहीं होना चीए और इसका दोस्तो ऐसा रहा कि जब इसकी माँ ने इसे यह पैदा होई अपनी मां से तो इसकी मदर जोती एक डेड़ महीन ने की जब यह थी छोटी तो वो अचानक से बीमार होका है जो तिक गुजरगी मतलब उसकी मृफ्टी होगी मरगी वो तो दोस्तो फिरसे हमने दूसरी गाएं के निच्चे लगा के जो इसकी मौसी थी उसके निच्चे लगा के इसे पाल लिया और दोस्तो तब से इसने जो था लेकिन यह कटिया लग नहीं पारी इसके नीचे है लेकिन जो हमारे पहले बच्चे होते रहे वो तो लग जाते थे इसके साथ में तो इसके दूद आ रहा है इस साइड में हलका हलका तो यह मुझे ही हात लगाने देती है और किसी को अपने पास भी नहीं आने देती तो दोस इस साइड के थनों में भी दूद जादा आया था तो दोस्तों यह खराब हुए खराब हुए कोई जब जादा दूद का प्रैसर बनेगा तो अंदर ऐसा सिस्टम बनाया कुद्रत वाले नहीं निकलेगा तो ओटमेटिक थन जो है खराब हो जाएगा पहले पकेगा और फिर जो है सूकता हुआ चला जाएगा थन मर जाएगा तो यहीं चीज है दोस्तों आज भी देखो इसके पांच साल बाद भी जड़ जो है लेवटी है ऐसी है मतलब इसके निचे बालटी नहीं दे सकते हैं हम इतनी आग्यों को और इतनी पिच्छे को और मतलब क्या ही कहने जो यह हमें वैसे भी प्यारी है और दोस्तों जैसे काली कपिला के बारे में मनने तब ही है कि इस पहात फिराना इसे घर में रखना बहुत इसका पूझा पाट करना वो बहुत अच्छा मनना गया है तो दोस्तों फिर हमें कहीं क्यों भटकने की जरूरत है जब हमारे घर में जमना सरस्वती सब कुछ हमारे घर में है तो बात वोई है धर्ती से बिल्कुल शुद्ध जल निकल रहा है तो उसका भी अदर करें अगर जरूत नहीं है तो हर टाम समर से भी लेकर मत वो करें देखो कोई ज़्यादे जरूत नहीं है जब जरूत होती है कर लेते है ऐसी बात नहीं है अब देखो जरूत नहीं थी तो मने है जो रात का पासी पानी रखा था वो उसी से है थोड़ा थोड़ा दो दिया उसके पिछे भी ऐसी कर दिया आपको दिखाऊ कल मैंने उसे नहला दिया था आज नहलाने की कोई जरूत नहीं है यह देखो साब पढ़ी है तो यहां हलकाल कासा यही पर दो दिया बस जो रात का पानी था बख्के बने ड्रम भर लिया है ताजा ताजा तो यह चीज है दोस्तों इस चीज को समझे कि जो है महराज अब ठीक है जादा दूद पीने की वज़े से दस लग गये थे तो अभी अराम चल रहा है तो देखें इस तरह के दस लग गये थे जैसे वाइट वाइट हो रहा है तो दोस्तों यह कर लेते हैं क्योंकि गाये के जो बशड़े होते हैं बचिया अब मुझे जेवडा खोलते हैं वैसे नहीं होता तो गड़े में गुंड़ा निकाल लेते हैं तो दोस्तों यह देखें हैं भूसा अभी हमारा थोड़ा थोड़ा चल रहा है और दोस्तों एक और कटड़ा या एक और कटिया के लिए हम प्रियास कर रहे हैं जो कि हम आस्ता कर लें फटा पर टेक्टल लेकर खीत में पुबल भाई चारा काट रहे हैं